स्तनों में दर्द होने पर क्या करें? स्तनों में दर्द होने पर क्या करना चाहिए? आमतौर पर स्तनपान कराने वाली माँ के स्तनों में दर्द तीन कारणों से होता है। अधिक दूध से भरे हुए स्तन, दूध की नलिकाओं में रुकावट या फिर स्तनों में संक्रमण। यह वीडियो आपको इन परिस्थितियों से अलग-अलग अवगत करा रहा है और ये बता रहा है कि ऐसा होने पर आप अपनी देखभाल कैसे कर सकती हैं। पहला, स्तनों का फूलना। स्तन जब अधिक दूध से भरे होते हैं तो वह फूल जाते हैं। ऐसा शिशु के जन्म के कुछ दिन बाद पहली बार दूध आने से हो सकता है।
ऐसे करके डालेंगे तो चलेगा।
कम स्तनपान होने से या फिर शिशु और स्तन का जुड़ाव ठीक ना होने से स्तन खाली नहीं हो पाता है। ऐसी अवस्था में आपके स्तन भरे हुए, कड़े एवं संवेदनशील महसूस होते हैं।
पूरी हल्की आई ना। देख ले रहा है ना, दबा कर देना पूजा।
सबसे महत्वपूर्ण, सुनिश्चित करें कि शिशु स्तन से ठीक प्रकार से जुड़ा है। ठीक प्रकार से जुड़ाव करने के लिए आप जानकार व्यक्ति से मदद ले सकते हैं।
हम्म। दबा कर दे। अभी छाती में बैठाने आ गई।
फूले हुए स्तन से राहत पाने के लिए ये छह सुझाव हैं।
बैठाने आ गई है ना।
पहला, स्तनपान के पहले आप अपने स्तनों पर साफ गीला और गुनगुना कपड़ा कुछ मिनटों के लिए रखें, इससे दूध का प्रवाह बढ़ेगा।
ऐसे पकड़ गरम नहीं लग रहा ना?
दूसरा, स्तनों की हल्की मालिश करें। ऐसा आप स्तनों पर उंगलियों को गोल घुमाकर करें। तीसरा, स्तनों को हल्के से दबा दबाकर थोड़ा सा दूध निकालें। इससे शिशु को स्तनों से जुड़ाव में मदद मिलती है। चौथा, स्तनपान हर दो घंटे पर कराएँ।
हाँ, तेरे पास में
पहले एक स्तन खाली करें,
हाँ, देख अब जा रहा ना, अब बड़ा मुँह भी खोला उसने।
फिर दूसरे से दूध पिलाकर उसे खाली करें।
थोड़ा दबा के दे ऊपर से। हाँ।
पांचवा, दूध पिलाने की विभिन्न अवस्थाएँ अपनाएँ। इससे शिशु आपके पूरे स्तन से दूध पिएगा। आखिरी स्तनपान के बाद स्तनों से बचे हुए दूध को दबा दबाकर खाली कर दें, जब तक आपके स्तन नरम और आरामदेह ना हो जाएँ। अगर स्तनों को खाली नहीं किया गया तो संक्रमण हो सकता है। दूध पिलाने के बाद अपने स्तनों पर 5 से 10 मिनट तक ठंडा गीला कपड़ा रखें।
तब तक आराम नहीं आ रहा,
इससे आपके स्तनों को आराम मिलेगा।
लग रहा।
स्तन में दर्द का दूसरा कारण दूध की नलियों में रुकावट है। इस बंद नली को आप एक नरम गांठ की तरह महसूस कर सकते हैं, जो कि स्तन को दबाने से पता चल जाती है। इसके बाद भी आप स्वस्थ महसूस करेंगी और आपको बुखार जैसे कोई लक्षण भी नहीं होंगे। ऐसी स्थिति दूध के प्रवाह के रुकने के कारण आती है। उदाहरण के लिए, जब शिशु का स्तन से जुड़ाव ठीक नहीं हुआ है या फिर जब माँ स्तनपान के वक्त अपने स्तनों को निपल के पास से दबाती है। अब यह सुनिश्चित करें कि शिशु का स्तन से जुड़ाव ठीक है। यह महत्वपूर्ण है और इसके लिए जानकार व्यक्ति से मदद ली जानी चाहिए। शिशु के ठीक प्रकार से स्तनपान करने से ही स्तन खाली हो सकते हैं। स्तन की नलियों को खोलने के लिए चार सुझाव हैं। पहला, शिशु को बार-बार स्तनपान कराएँ, हर दो घंटे में या जब भी शिशु को भूख लगे। पहले बंद नलियों वाली स्तन से स्तनपान कराएँ। अगर आप स्तनपान कराने में असमर्थ हैं तो उस स्तन को दबा दबा कर कई बार दूध बाहर निकालती रहें। दूसरा, एक गुनगुना साफ गीला कपड़ा स्तनों पर कुछ मिनटों के लिए रखें। इससे दूध के प्रवाह में मदद मिलेगी। और तीसरा, शिशु के स्तनपान के दौरान बंद दूध की नली वाली गांठ को लगातार दबाते रहें। इस वक्त शिशु आपका दूध बाहर खींचता है और आप भी गांठ की जगह को दबाकर दूध के प्रवाह को बढ़ाती हैं। चौथा, स्तनपान के दौरान बंद नली वाली जगह को आप उंगलियों के द्वारा घुमा घुमा कर मालिश कर सकती हैं। मालिश बगल की ओर से निप्पल की तरफ की जानी चाहिए। अगर स्तनपान और मालिश ठीक तरह से हो तो धीरे-धीरे एक दो दिन में यह बंद नलियां खुल जाएँगी। स्तनों में दर्द का तीसरा कारण संक्रमण है। अगर आप बंद दूध की नलियों का आवश्यक उपाय नहीं करेंगी तो स्तन में संक्रमण हो सकता है। जो गांठ है वह लाल सूजी हुई और दर्द भरी हो जाएगी। आप बीमार महसूस करेंगी और आपको बुखार भी हो जाएगा। ऐसी स्थिति में आप तुरंत आशा या किसी स्वास्थ्य कर्मी से संपर्क करें। वह आपका निरीक्षण कर निर्णय लेगी कि एंटीबायोटिक दी जानी चाहिए या नहीं।
वह यह भी चेक करेगी कि आपके स्तन में मवाद तो नहीं है। अगर ऐसा है तो यह गंभीर स्थिति है। इसका समाधान डॉक्टर के द्वारा ही किया जाना चाहिए। स्तन में संक्रमण के दौरान शिशु को स्तनपान कराते वक्त निश्चित करें कि शिशु का स्तनों से जुड़ाव ठीक है या नहीं, और फिर पहले बताए गए चार सुझावों पर अमल करें, जो कि बंद दूध की नलिकाओं को खोलने के लिए बताए गए हैं। पहला, शिशु को बार-बार स्तनपान कराएँ और संक्रमित स्तन से पहले दूध पिलाएँ। आपका दूध शिशु के लिए सुरक्षित है। दूसरा, संक्रमित स्तन से स्तनपान कराने से पहले स्तन पर गुनगुना गीला कपड़ा रखें। तीसरा, स्तन को हल्के हल्के दबाएँ। आखिरी, जिस स्तन से आप दूध पिला रही हैं, उस हिस्से को बहुत हल्के से मालिश करें। याद रहे, यह स्तन छूने में संवेदनशील है। ये सुझाव जरूरी है कि स्तन की कोशिकाओं में संक्रमण होने से दूध में संक्रमण नहीं होता है। ये दूध स्तनपान के लिए उपयुक्त होता है। जरूरत है कि आपके दूध का प्रवाह संक्रमित स्तन में बना रहे और आप शिशु को बार-बार दूध पिलाकर या स्तन को हल्के से दबा दबाकर दूध बाहर निकाल सकती हैं। अगर आप एचआईवी से संक्रमित हैं तो आप असंक्रमित स्तन से दूध पिलाएँ और संक्रमित स्तन से दूध बिल्कुल भी ना पिलाएँ। संक्रमित स्तन से दूध निकालकर उसे आप फेंक दें। ऐसा तब तक करते रहें जब तक आपका बुखार उतर जाए और संक्रमण निकल ना जाए। संक्रमण ठीक होने के बाद शिशु दोनों स्तन से स्तनपान कर सकता है। अगर आपको एंटीबायोटिक दवाई दी जा रही है तो बताई गई खुराक खत्म होने पर सही समय तक लेते रहें। आप बुखार और दर्द के लिए पैरासिटामोल ले सकते हैं। अगर आपकी अवस्था में एक दिन में सुधार नहीं हुआ तो आशा या हेल्थ वर्कर से संपर्क करें। अगर आपका स्तन संक्रमित है तो आप बीमार हैं। आपको काम नहीं करना चाहिए। बिस्तर पर आराम करते रहिए। पानी और अन्य तरल पदार्थ खूब पीने चाहिए और शिशु को अपने पास रखकर बार-बार दूध पिलाना चाहिए। याद रखिए, जब स्तन फूल जाते हैं तब वह भरे-भरे, कड़े और संवेदनशील हो जाते हैं।
स्तन में संवेदनशील गठान संभवतः दूध नलिकाओं में रुकावट के कारण हो सकती है। ऐसी अवस्था में अगर आप अस्वस्थ महसूस करती हैं तो हो सकता है कि आपके स्तन में संक्रमण भी हो गया है। इन तीनों समस्याओं में ध्यान रखें कि शिशु का स्तनपान के समय जुड़ाव अच्छा है और दूध का प्रवाह ठीक है। शिशु को स्तनपान कराते रहें या फिर दूध को स्तनों से हर कुछ घंटों में निकालते रहें।